सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल रियलमी और रेडमी की तरफ से। रेडमी का Note 9 Pro जो आपको मिलता है तेरह हज़ार का, कीमत अब इसकी कम हो गई। वहीं दूसरी तरफ है रियलमी की तरफ से Realme 8 जो लेटेस्ट लॉन्च कर दिया रियलमी ने पंद्रह हज़ार का। तो दोनों में दो हज़ार का फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या क्या कमियां हैं, क्या क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा। चलिए देखते हैं तेरह हज़ार में Note 9 Pro के साथ क्या क्या मिलता है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर की तरफ दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल, एक मिल जाता है कवर जिसकी क्वालिटी नॉर्मल है। मोबाइल मिलता है रैपर के अंदर। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल। लेंथ और क्वालिटी इसकी दोनों बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं और अच्छी चीज़ ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। अब दोस्तों इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है और एक 18 वॉट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो चार्जर आपको फास्ट दिया गया है रेडमी के Note 9 Pro के साथ। अब ये सारा सामान आपको मिलता है इस मोबाइल के साथ तेरह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ही दिए गए हैं। चार्जर भी फास्ट है, टाइप सी केबल भी है और कवर भी मिल जाता है। चलिए देखते हैं अगर आप दो हज़ार ज़्यादा खर्च करते हैं तो Realme 8 के साथ क्या क्या दिया गया है पंद्रह हज़ार में। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं इसके बॉक्स में भी आपको सबसे पहले रखा हुआ मिलता है एक मिनी बॉक्स ही, इसमें पीछे की तरफ लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर की तरफ दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। एक मिल जाता है ज़्यादा बेटर क्वालिटी में कवर, कवर इसके साथ आपको ज़्यादा अच्छा दिया गया है। मोबाइल मिलता है रैपर के अंदर, ये मेरे पास है सिल्वर कलर में। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल। लेंथ और क्वालिटी इसकी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं और अच्छी चीज़ ये है इसके साथ भी आपको टाइप सी केबल दी गई है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, काफ़ी हैवी चार्जर है ये। और दोस्तों इस मोबाइल के अंदर भी आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है, लेकिन इसके साथ आपको 30 वॉट का फास्ट चार्जर मिलता है। Note 9 Pro के साथ है 18 वॉट का, इसके साथ 30 वॉट का। एक खूबी इसमें आपको ज़्यादा बढ़िया दी गई है, लेकिन इसकी कीमत भी 2000 ज़्यादा है Note 9 Pro से। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो दोनों के साथ आपको अपनी अपनी जगह काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ही दिए गए हैं। इसकी कीमत भी ज़्यादा है 2000, तो एक खूबी इसके अंदर आपको चार्जर की और ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों के अंदर आपको डिज़ाइन मिलता है बहुत ही ज़्यादा ग्लॉसी, लाइट की रिफ्लेक्शन आप देख सकते हैं दोनों के बैक पैनल पे बहुत अच्छी लग रही है। रेडमी के Note 9 Pro में आपको गोल्डन कलर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। ग्लास डिज़ाइन दिया गया है गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ, तो कलर भी अच्छा है और क्वालिटी भी बढ़िया है डिज़ाइन की। वहीं दूसरी तरफ Realme 8 में आपको प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है, साइड से सिल्वर है, दूसरी साइड आपको रेनबो शेड्स दिए गए हैं जो बहुत बढ़िया लगते हैं, लेकिन इसमें प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है।
बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो Note 9 Pro में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला 48 मेगापिक्सल का, दूसरा 8, तीसरा 5, चौथा 2 मेगापिक्सल का। फ्रंट कैमरा है इसका दोस्तों 16 मेगापिक्सल का। वहीं दूसरी तरफ Realme 8 में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला चौंसठ मेगापिक्सल का, दूसरा 8, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका 16 मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की जो परफॉर्मेंस है वो आपको Realme 8 के अंदर भी और Redmi के Note 9 Pro के अंदर भी, दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको कैमरे की परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। अगर आपको कैमरे की वजह से ही मोबाइल लेना है तो आप वैसे कम कीमत में Note 9 Pro भी ले सकते हैं और Realme 8 भी काफ़ी बढ़िया है कैमरे को लेकर। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन, आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे लुक वाइज कलर और ज़्यादा लेटेस्ट है Realme 8 का, लेकिन क्वालिटी ज़्यादा बढ़िया होने की वजह से मुझे Note 9 Pro ही ज़्यादा पसंद आया डिज़ाइन में। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो Note 9 Pro के अंदर आपको 6.67 इंचज़ की साढ़े छः इंच से थोड़ी सी ज़्यादा आईपीएस डिस्प्ले मिल जाती है। वहीं दूसरी तरफ Realme 8 के अंदर आपको साढ़े छः इंच के आसपास 6.5 इंचज़ की एमोलेड डिस्प्ले दी गई है। बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में तो Redmi के Note 9 Pro में आप ऐसे राइट साइड पर स्वाइप करेंगे आपको सारी ऐप्स मिल जाती हैं। Realme 8 के अंदर आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोस्तों यूज़र इंटरफेस को लेकर मुझे ये दोनों ही मोबाइल्स नॉर्मल ही लगे, बाकी आपकी पसंद की बात है कि अंदर से Features आपको देखने में किसके ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं, Realme के या फिर Redmi के, ये आपकी पसंद की ही बात है। अब दोनों की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। Redmi के Note 9 Pro के अंदर भी Realme 8 में भी दोनों के अंदर आपको पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन दिया गया है, डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है। Note 9 Pro में आपको बीच में मिल जाता है। Realme 8 के अंदर आपको और ज़्यादा छोटा साइज़ दिया गया है कैमरे का, वो भी साइड में। तो डिस्प्ले का जो डिज़ाइन है वो थोड़ा सा और ज़्यादा अच्छा है Realme 8 का। बाकी दोस्तों बात करें क्वालिटी के बारे में तो डिस्प्ले के अंदर कलर्स के अंदर ब्राइटनेस में कोई कंपटीशन नहीं है। Realme 8 की जो डिस्प्ले है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है Note 9 Pro से। तो डिस्प्ले का डिज़ाइन भी क्वालिटी भी Note 9 Pro से ज़्यादा बढ़िया दी गई है आपको Realme 8 के अंदर ही। फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको Realme 8 में डिस्प्ले के अंदर ही मिलता है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों को तो सिम की ट्रे दी गई है इस तरफ। दोनों के अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। दोस्तों साइडों से जो बिल्ड क्वालिटी है वो Note 9 Pro की ज़्यादा बढ़िया है इन दोनों में। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स। Note 9 Pro के अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में दिया गया है पावर के बटन के अंदर ही। Realme 8 में डिस्प्ले के अंदर है। ऊपर की साइड से आप देखेंगे तो दोनों के अंदर आपको नॉइस कैंसिलेशन माइक तो मिल जाता है, लेकिन Note 9 Pro के अंदर आपको I R blaster भी दिया गया है जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है। टीवी वगैरह आप इससे चला सकते हैं। दोस्तों Redmi के Note 9 Pro में आपको दी गई है तेरह हज़ार में चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। Realme 8 के अंदर आपको मिलती है पंद्रह हज़ार में चार जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो रैम तो दोनों में बराबर है, लेकिन स्टोरेज आपको डबल दी गई है Realme 8 के अंदर।
इसके अलावा दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको Note 9 Pro के अंदर तो आपको मिलता है एंड्रॉइड का 10 वर्जन, Realme 8 के अंदर आपको एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है एंड्रॉइड 11। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो Note 9 Pro के अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार बीस एम एच की, Realme 8 के अंदर आपको बैटरी मिल जाती है पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप दोनों के अंदर आपको आराम से मिल जाता है। बैटरी में दोनों अच्छे हैं और भी ज़्यादा बढ़िया है Realme 8 क्योंकि इसके अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले दी गई है, चार्जर भी ज़्यादा फास्ट मिल जाता है बॉक्स के अंदर ही। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो Note 9 Pro के अंदर आपको दिया गया है Snapdragon seven twenty G processor, Realme 8 के अंदर आपको मिलता है मीडियाटेक का जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर। अब देखिए दोस्तों अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस अगर आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो दोस्तों ये दोनों ही मोबाइल्स बहुत ज़्यादा बढ़िया रहेंगे आपके लिए। प्रोसेसर दोनों ही के अंदर आपको बहुत ज़्यादा अच्छे दिए गए हैं। Note 9 Pro और भी ज़्यादा बढ़िया है, कीमत भी 2000 कम है और इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ही मिल जाती है Realme 8 की तरह। अब ये सारी खूबियाँ कमियाँ हैं इन दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपको रेडमी पे ज़्यादा भरोसा है या फिर रियलमी पे, और इसके बाद आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किसमें ज़्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों देखिए अगर आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो आप Note 9 Pro खरीदिएगा, इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो ज़्यादा बढ़िया है। ग्लास डिज़ाइन दिया गया है गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको डिस्प्ले अच्छी चाहिए तो आप Realme 8 लीजिएगा, इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा बढ़िया दी गई है। और दोस्तों अगर आपको कैमरा अच्छा चाहिए तो आप कम कीमत में Note 9 Pro भी ले सकते हैं। कैमरा इसके अंदर भी आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दिया गया है और कीमत भी कम है। और दोस्तों अगर आपको प्रोसेसर बढ़िया चाहिए, परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए तो भी आप कम कीमत में Note 9 Pro ले सकते हैं। इसके अंदर आपको प्रोसेसर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दिया गया है Realme 8 की तरह, वो भी कम कीमत में। आखिर में दोस्तों अगर आपको बैटरी बढ़िया चाहिए तो आप Realme 8 लीजिएगा क्योंकि इसके अंदर आपको चार्जर ज़्यादा फास्ट दिया गया है, एमोलेड डिस्प्ले भी मिल जाती है, तो बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाएगा। तो दोस्तों देखा जाए तो दो खूबियाँ ऐसी हैं जो Realme 8 में अच्छी हैं। अगर आपको ये दो चीज़ अच्छी लगती हैं तो आप Realme 8 खरीदिएगा। एक तो बढ़िया डिस्प्ले, दूसरा आपको बैटरी अच्छी चाहिए। ये दो खूबियाँ इसके अंदर बढ़िया हैं। तीन खूबियाँ हैं Note 9 Pro के अंदर, क्वालिटी वाइज काफ़ी ज़्यादा अच्छी, वो भी कम कीमत में। एक तो डिज़ाइन की क्वालिटी बढ़िया है, दूसरा इसके अंदर आपको प्रोसेसर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दिया गया है और तीसरा इसका कैमरा काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो अगर आपको ये तीन खूबियाँ बढ़िया चाहिए तो दोस्तों आप 2000 सेव करके Note 9 Pro भी ले सकते हैं कम कीमत में। ये मोबाइल आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहेगा इन तीन खूबियों के लिए। आप बताइएगा दोस्तों कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में फिर भी कौन सा ज़्यादा पसंद आया। मुझे दोस्तों पर्सनली ये दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगे। Realme 8 काफ़ी अच्छा लगा एमोलेड डिस्प्ले होने की वजह से, और Note 9 Pro भी काफ़ी बढ़िया लगा, इसकी खूबियाँ बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। आप ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।